हाय फ्रेंड्स, मेरी stitching चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे डिजाइनर लहरिया palwaliya salwar की कटिंग एंड stitching, जिसके लिए थ्री मीटर फैब्रिक लिया है हमने। और इसकी जो कटिंग होगी थोड़ी डिफरेंट तरीके से करेंगे। सबसे पहले कपड़े को दो फोल्ड में करेंगे हम, ठीक है। दो फोल्ड में करने के बाद पहले कली निकालेंगे हम, और अंत तक बने रहिएगा। अब की बार भी ये salwar आप पक्का बना लोगे। तो यहाँ से जैसे चालीस की salwar तैयार होगी, चालीस में से सात इंच हम बेल्ट के लिए माइनस कर देंगे। तो हमारा जहाँ पे भी चालीस आता है वहाँ पे हम एक इंच एक्स्ट्रा लेके मार्जिन और निशान लगा लेंगे बयालीस इंच पे। सात इंच ज़रूर निकालना है आपको अपनी बेल्ट का, ठीक है। अब इस कपड़े को हम यहाँ से अभी दो फोल्ड में है, कट नहीं करना है। तो ये जो हमारी बंद साइड है यहाँ पे हम निशान लगाएंगे मोहरी के लिए, और सात इंच फिर से ऊपर छोड़ के आसन के लिए निशान लगाएंगे। और ये कली थोड़ी डिफरेंट तरीके से हम कट कर रहे हैं। ये देखिए, ये हमने आसन और मोहरी की जो चौड़ाई वो तीन इंच लेके ऐसे निशान लगा दिया है। अब ठीक है, हमारी दो कली निकल जाएंगी यहाँ से, ध्यान रखें आप। जैसे जैसे मैं बता रही हूँ आप उस तरीके से करते जाइए, कपड़ा खराब नहीं होगा बिल्कुल भी आपका। अब ये मेरी दो कली कट गई हैं, अब मैं इसको यहाँ से इस तरीके से मिला दूंगी, ठीक है। अब हम दूसरे वाली कली को ऐसे रखेंगे इसी के ऊपर, ये कपड़ा वेस्ट नहीं होगा आपका, ऐसे रख लेंगे इसको और वहाँ से कपड़े को सेट करके, ये देखिए यहाँ से कपड़े को अच्छे से सेट कर लेंगे हम, और जहाँ जहाँ से एक्स्ट्रा दिख रहा है वहाँ से कटिंग करके उसे अलग निकाल देंगे। इस तरीके से बराबर कर लेंगे और यहाँ से इसको अलग निकाल देंगे। ये देखिए, और ये दो फोल्ड में है कपड़ा मेरा। अब यहाँ से भी जैसे ये एक्स्ट्रा पार्ट दिख रहा है आपको कहीं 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 से, तो वहाँ से भी इसको अलग करके हम चार कलियाँ हमारे पास टोटल हो जाएंगी। अभी पार्ट नहीं कट की हैं, सिर्फ कलियाँ कट की हैं, ध्यान रखें आप। अच्छे से हर तरफ से बराबर कर लेंगे। अब जो कलियों की बंद वाली साइड है, अब की बार हमने घेरा इसलिए कम रखा है क्योंकि हमारे जो पार्ट की चौड़ाई है उसमें जो डिजाइन आता है, फिर ज़्यादा घेरा रखते हैं तो उस वो डिज़ाइन हमारा ख़राब होता है, तो इसलिए हमने ये कप salwar तीन मीटर से ही तैयार की है बना के। अब ये हमारे पास चार कलियां हो गई हैं, चार कलियां होती हैं नॉर्मल salwar में भी और डिजाइनर salwar में भी। अब जो बाकी का फैब्रिक बचा है उसको हम इस तरीके से दो फोल्ड करके बिछा लेंगे लंबा। हमको अस्सी इंच के पार्ट चाहिए, ये देखिए लंबाई में, और ये यहाँ तक है, दो फोल्ड में है कपड़ा, ध्यान रखें। और चौड़ाई में हम इसे आठ इंच लेंगे, ठीक है, आठ इंच लेंगे। यहाँ से हम लंबाई इसकी जैसे दो एक मीटर हो गई और ये हो गई दो मीटर, तो अस्सी इंच हो गई ना, चालीस चालीस लिया है, एक्स्ट्रा कपड़े को निकाल देंगे और यहाँ से इस पार्ट की कटिंग कर देंगे हम। ये देखिए, ये मेरा एक पैर का पार्ट निकल रहा है और जो दूसरा पार्ट होगा इसके, उसको हम इसी पार्ट को रख के कटिंग कर लेंगे यहाँ से।
इसको पूरा निकाल के लाएँगे। अब ये हो गया हमारा। अब इसी पार्ट को रख के हम ये वाला पार्ट भी कट कर लेते हैं जो कपड़ा बचा हुआ है। इसी में से हमारी मोहरी भी निकल जाएगी, सॉरी हमारी बेल्ट भी निकल जाएगी और मोहरी के लिए वो नीचे से कपड़ा बच जाएगा। तो बस हमें ये इस तरीके से निशान लगा लेना है। तो दो पार्ट मेरे 80-80 इंच के हो गए। 80 इंच हमने इसलिए लिया है कि जो बीच में आपने डिजाइन, आप अंत तक बने रहिएगा, पहन के दिखाया है मैंने इसका लुक, जो बीच में डिजाइन आता है उसके लिए हमें ये कपड़ा ज़्यादा लेना होता है। तो कटिंग हो गई है, अब इसकी stitching कर लेते हैं। पहले बेल्ट और कट कर लेते हैं। तो बेल्ट जो बचा था कपड़ा उसी में से अपनी कमर से पाँच, सॉरी आठ या दस इंच ज़्यादा ले लें। आठ इंच चौड़ाई है बेल्ट की और चौबीस इंच ऐसे लंबाई है, ठीक है। अब ये पूरी जो बेल्ट वगैरह है वो कट हो गई है। मोहरी के लिए हम कपड़ा उसी में रखेंगे अपनी salwar में ही। अब ये हो गई है हमारी कटिंग, तो stitching देख लेते हैं। सबसे पहले हम अपने पार्ट को लेंगे, ठीक है, और पार्ट को हम ऊपर की साइड प्लेट डालेंगे और ये प्लेट हमें 35 इंच की तैयार करनी है डाल डाल के, मतलब कि आपको जो अपना कपड़ा है वो प्लेट डाल के 35 इंच करना है। ये देखिए, और इसका कोई ऐसा नहीं है कि आप ये डायरेक्ट कर सकें, तो आपको प्लेट डाल के और फिर नापना होगा कि हमारा 35 इंच है कि नहीं, क्योंकि हमें 40 की salwar बना के तैयार करनी है। तो यहाँ से देखिए हम प्लेटों का जो डायरेक्शन है सीधी साइड से ऊपर की साइड कर रही हैं। ध्यान रखें सीधी साइड से रखा है कपड़े को। अब ये देखिए मेरा जो पूरा है और नीचे से 10 इंच मैंने छोड़ा है मोहरी वाली साइड से, वहाँ से 10 इंच छोड़ने के बाद अब जो दूसरी साइड है उस साइड से भी मैं ऐसे ही, अब जो प्लेट है हमारी इनको भी हम ऐसे ही सिल रहे हैं। ये देखिए पहले मैंने उस साइड से सिली और बस अब दूसरी साइड से ज़्यादा कुछ नहीं करना होता, सिर्फ प्लेट को पकड़ के और उसको सिल देना होता है। ये देखिए दूसरी साइड से बहुत ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं होती है। और बस ये ध्यान रखें कि प्लेट आपकी बराबर ही होनी चाहिए, कोई भी प्लेट छोटी या बड़ी ना हो। तो मुझे प्लेट डाल के पूरा 35 इंच तक इसे कर लेना है। अब देखिए प्लेट डालने के बाद अब बीच सेंटर में एक निशान लगा लें आप, ठीक है। बिल्कुल salwar के सेंटर में निशान लगाने के बाद अब इन प्लेटों को डायरेक्शन को हम ऐसे ऊपर की साइड कर देंगे।
अब देखिए फ्रेंड्स, अब प्लेट को आपको उल्टा मोड़ देना है। जैसे सीधी प्लेट होती है उसको उल्टा मोड़ देते हैं। ये देखिए जैसे हम मोड़ रहे हैं, आप नॉर्मली कोई प्लेट डाल के देख लें दो चार और फिर उनको उल्टा मोड़ के देखें तो एक अलग ही डिज़ाइन निकल के आता है। ये देखिए सारी प्लेटों को आपको पर सेंटर में ज़रूर निशान लगा लें आप, जैसे कि आपको कहीं कहीं दिख रहा है निशान, तो उससे क्या होता है कि जो इस salwar का लुक है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। यहाँ से फिर वो बहुत अच्छा लुक देती है। तो पूरे में जितनी भी लेंथ है पूरे में ऐसे ही हम इनको डाल देंगे और फिर उसके बाद दूसरे पार्ट को सेम कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसको डाल दिया है, आप देख ही सकती हैं। अब ये ऐसे चेंज हो गया है इसका लुक। अब इनमें कलियां जोड़ लेते हैं। तो कलियों को ऐसे रख लेंगे हम सीधी साइड को उल्टा करके, और बस जितनी भी कली की हमारी लंबाई है उस हिसाब से हम कली को पूरा ही लगा देंगे। अब ये हमारी 35 इंच की कली थी, हमने 35 इंच लिया था।
आ, उसके बाद हम इसको पूरा ही यहाँ तक सिल देंगे नीचे तक। और पार्ट और कली आपकी एकदम बराबर होनी चाहिए। ये देखिए एकदम बराबर आई हैं हमारी, पैंतीस इंच के ही पार्ट हैं और पैंतीस इंच की ही कलियाँ हैं। अब दूसरी कली को भी सेम जोड़ लेते हैं दूसरी साइड को और सेम दूसरा पैर तैयार कर लेंगे इसका। फिर उसके बाद इसमें हम मोती लगा लेंगे पहले। तो देखिए हमने ये मोती ले लिए हैं। अब बीच में इन प्लेटों के ऊपर जो हमने प्लेट अभी लगाई थी उनके ऊपर बीच में पहले मोती लगा लेंगे। बाद में फिर बहुत दिक्कत आती है जब मोती लगाते हैं बनी हुई salwar में, क्योंकि अभी तो ये salwar खुली है, जब सिल जाती है तो फिर बहुत प्रॉब्लम आती है, तो इसलिए पहले ही मोती लगा लें आप। तो देखिए दूसरे पार्ट को भी सेम तैयार कर लिया है, इसमें भी मोती लगा लेंगे हम। अब हम क्या करेंगे, इसको सिलेंगे। सबसे पहले हम इन दोनों इनका आसन सिल लेंगे, जैसे नॉर्मली salwar का सिलते हैं। दोनों सिलने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए दोनों हमने सिलने के बाद दोनों में मोती लगा लिए हैं, यानी कि दोनों पैर एकदम तैयार हैं। अब उसके बाद इसका आसन सिलने के बाद इसमें प्लेट डालेंगे हम, तो इसको ऐसे रख लेंगे सीधी साइड से, ठीक है। यहाँ से हमने सीधी साइड से रखना है इसको, और इसके बेल्ट के सेंटर में निशान लगाएंगे, सीधा कर लेंगे, अभी उल्टा ही रखा है हमारा कली वाला कपड़ा। अब हम सेंटर से इसको रखेंगे और प्लेट डालेंगे। डायरेक्शन आसन वाली साइड को होगा और इसमें चारों तरफ को प्लेटें आएंगी, इसमें कोई भी कपड़ा कहीं पे भी आपको नहीं छोड़ना है। सिर्फ जो पार्ट वाला एरिया है वहाँ पे कोई प्लेट नहीं डलेगी आपकी, क्योंकि वो डिजाइन है, अगर आप पार्ट में प्लेट डाल दोगे तो आपका डिजाइन खराब हो जाएगा। तो जितना भी कपड़ा है आपको बस प्लेट डालनी है, बाकी का आपको सीधा ही सिलना है, क्योंकि जो ये डिजाइन मैंने पार्ट में लगाया है ये बिल्कुल साइडों में आएगा, जैसे कि आपको दिख जाएगा, पहन के दिखाया है मैंने तो वो। और देखिए ये दूसरी कली है, यानी कि अभी एक साइड चल रही है और दूसरी साइड की कलियों को भी सेम हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। देखिए बराबर हो गई हमारी एक साइड की कलियां। अब दूसरी साइड की कलियों को भी ऐसे ही, प्लेटों को भी ऐसे ही डाल लेंगे। ये देखिए इसका मुंह भी मैं आसन वाली साइड को ही कर रही हूँ। ये देखिए बस ध्यान रखें पार्ट वाले हिस्सा में प्लेट नहीं डालनी है, और इसको भी हम ऐसे ही सीधा सिल देंगे यहाँ तक। और ज़रूर ट्राई कीजिएगा, किसी भी कलर से बनाइए इस salwar को। और अब हम एक silaai इसके ऊपर से लगा लेते हैं और फिर उसके बाद हम इसमें ये हम मोहरी को मोड़ लेते हैं सबसे पहले। ये देखिए हम इसी में से इसे एक सवा इंच के बराबर मोड़ देंगे, अलग से नहीं बनाएंगे हम, क्योंकि जो हम इसमें प्लेटें लगाते हैं साइडों में उससे इसका लुक थोड़ा सा बड़ा, मतलब लंबा होता है, भले ही आप कितने भी कम ले लो, तो इसीलिए इसी में से मोहरी बना लें। अब उसके बाद हम इसमें जितनी भी आप इसे मोहरी पहनना पसंद करती हैं, जैसे मैं यहाँ से साढ़े छः इंच रख के और इसे तिरछा सिल दूंगी, और दोनों साइड की मोहरी सेम सिलनी है। फिर इसके जो हम जहाँ पे नाड़ा डालेंगे वहाँ से भी इसको सिल देंगे।
तो ये देखिए, ये होगी कंप्लीट मोहरी। अब इसकी नाड़ी वाली साइड पे किनारी आई हुई है तो मोड़ेंगे नहीं हम, इसको हम ऐसे ही रफली एक एक इंच के बराबर मोड़ देंगे। तो salwar हो हमारी बन के कंप्लीट है, आप देख ही सकती हैं लुक बहुत प्यारा आया है। तो मैं यही कह रही थी, ये पार्ट में साइड में होती हैं और एक भी प्लेट नहीं डालनी है पार्ट में। और कलियों की चौड़ाई मैंने आपकी बार इसलिए कम ली है कि देख सकती हैं इस साइड भी प्लेट है और पीछे भी प्लेट है। अच्छी लगे वीडियो तो ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद आप सभी का।